रास्ते चलते पेड़ों को गिनना, रास्ते चलते खंभों को गिनना, रास्ते चलते होर्डिंग्स को बार बार पढ़ते रहना, क्या कोई परेशानी है, क्या कोई बीमारी है? हेलो नमस्कार, मैं Mr. Psycho Guru Rajender Jodhpuria आज के इस साइको एजुकेशनल वीडियो में आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज ऑनलाइन काउंसलिंग साइकोथेरेपी के माध्यम से मानसिक परेशानियों का इलाज आसान और सस्ता होता जा रहा है और ऑनलाइन काउंसलिंग मानसिक रोगियों के लिए एक नई उम्मीद, एक नई आशा की किरण लेकर के आई है। आज का वीडियो ऑनलाइन काउंसलिंग का ही हिस्सा है। रास्ते चलते पेड़ों को गिनना, रास्ते चलते खंभों को गिनना, कुछ लोगों की आदत होती है रास्ते चलते चीजों को गिनना, पांवों के जो वो कदम चल रहे हैं, कई बार वो कदम भी गिनते हैं, कई बार खंभों को गिनते हैं, बार बार गिनते रहते हैं और कई बार जो होर्डिंग्स लगे होते हैं, बोर्ड्स लगे होते हैं, उन्हें बार बार पढ़ते रहना। क्या कोई बीमारी है? जी हाँ, ये पहले एक आदत है। अगर कुदरती गिना जाए या कुदरती पेड़ों पर ध्यान चला जाए, होर्डिंग पर ध्यान चला जाए, ये नॉर्मल बात है। अगर ना गिना जाए, पेड़ों को गिना ना जाए, खंभों को गिना ना जाए, अगर लगे कि मैं भूल गया, गिन नहीं पाया, वो खंभा रह गया, वो पेड़ रह गया, वो होर्डिंग्स रह गई, वो जो पढ़ने लायक चीज थी वो मुझसे मिस हो गई, और उस मिस हो जाने के चक्कर में चिंता, एंजाइटी, घबराहट पैदा हो जाना और मन में कंपल्शन उठना कि काश गिन लेता, अगर गिना नहीं गया तो कुछ बुरा हो जाएगा, गिना नहीं गया तो कुछ न कुछ अनहोनी घटना घट सकती है, रास्ते पर कुछ बुरा हो सकता है, एक्सीडेंट तक की कल्पना कर लेते हैं। ऐसे में जो इस तरह के वहम के जो शिकार होते हैं तब ये रोग बन जाता है। आम लोग गिनते हैं, कई बार नहीं भी गिनते हैं, होर्डिंग्स पढ़ लेते हैं, नहीं भी पढ़ते हैं। अगर पढ़ लिया तब भी कोई दिक्कत नहीं, नहीं पढ़ा गया तब भी कोई दिक्कत नहीं, पढ़ा गया लेकिन कुछ मिस हो गया, खंबे गिन रहे हैं लेकिन एक दिन पैटर्न बिगड़ जाए तो दिक्कत हो जाए, घबराहट हो जाए, मुसीबत का अंदेशा हो जाए, तब ये रोग बन जाता है। और रोग कौन सा है? वही O C D रोग, बार बार हाथ धोने वाला रोग, बार बार चेकिंग करने वाला रोग। तो ये भी एक उसी रोग का सिम्टम है। ऐसा खतरे का अंदेशा होना कि जो मैं क्रिया करता हूं, जो मैं एक्ट करता हूं, गिनने वाला, कुछ पढ़ने वाला, वो अगर पूरा ना हो तो कुछ ना कुछ खतरा होगा, कुछ ना कुछ बुरे की कल्पना कर लेना एक रोग की निशानी है और वही O C D रोग। आखिर आप इतना समझ गए होंगे कि जोधपुरिया जी ये खंबे गिनना, ये पेड़ गिनना, ये बार बार होर्डिंग्स को पढ़ना, इससे कोई बहुत बड़ी मुसीबत नहीं आती है। नॉर्मल लोगों के लिए ये एक आम बात है, लेकिन जो मानसिक रूप से परेशान होते हैं O C D वाले, उनसे अगर ना गिना जाए तो उनके लिए बहुत बड़ी मुसीबत हो जाती है। जैसे रास्ते जा रहे हैं, किसी की कोहनी टच हो गई, रास्ते में टच हो गई, अगर उन्हें बाद में याद आए कि अच्छे से टच नहीं हुआ, वापस जाएंगे, मुड़ करके दोबारा टच करके आएंगे। कई बार किसी चीज को छूते हुए निकलते हैं, अगर ढंग से ना छुआ जाए तो उनको लगता है कि पहले अच्छे से छुआ नहीं गया, दूसरी बार जाकर छू कर आएंगे। तो ये एक रोग है, ये O C D रोग का ही तो परिणाम है। आज O C D रोग का इलाज आसान और सस्ता है। आज O C D रोग क्योरेबल है, क्योरेबल है। ऐसा माना जा रहा है कि ये काफी लंबे दिनों तक चलता है इसका इलाज, लेकिन इलाज थोड़ा लंबा चलता है बाकी अन्य रोगों के मुकाबले, लेकिन क्योरेबल है, इसका इलाज हो सकता है। इस, इसका इलाज साइकोथेरेपी के द्वारा बेहतरीन तरीके से होता है। साइकोथेरेपी के लिए आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, किसी अन्य साइकोलॉजिस्ट काउंसलर से संपर्क कर सकते हैं। चूक ना जाना, ऑनलाइन मुझे गिनने की आदत के बारे में बताना। अगर आप मुझे बताते हैं कि मुझे जोधपुरिया जी ये गिनने की आदत है और इसके बगैर मैं रह नहीं पाता हूं, अगर कुदरती ना गिना जाए तो चिंता, एंजाइटी, घबराहट पैदा हो जाती है और दोबारा जाने का मन करता है, समझ लें ये रोग है। फिर बात आप मुझसे शेयर कर लें। आज साइकोथेरेपी O C D के इलाज के लिए बखूबी अच्छा रोल निभा रही है, जिसमें सबसे बेहतरीन therapy micro exposure therapy, C B T cognitive behaviour therapy, C D T cognitive drill therapy, इसके अलावा साइकोथेरेपी और भी हैं जिनके बारे में आप अक्सर वीडियोस में देखते हैं। The power of now, वर्तमान में जीना कैसे है, और श्रीमद् भागवत गीता। आप थेरेपी के लिए मुझसे संपर्क कर सकते हैं। आप इन वीडियोस के लिए टाइम निकालते हैं और समय समय पर फोन भी करते हैं, कमेंट भी लिखते हैं और WhatsApp भी करते हैं। इसके लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूं।